तो यहां पर पहला जो तरीका है वो थोड़ा सा आपको इरिटेटिंग लग सकता है लेकिन आम शूर कि आप दूसरा तरीका को आप देखेंगे तो आप जरूर बोलेंगे कि यार काफी अमेजिंग है यह काफी मज़ा आ गया ठीक है खेंच चरो अभी स्टार्ट करते हैं हाँ गाइस स्वाइब करता हुआ आपको फिर से एक ब्रैंड वीदियो में तो आजके इस वीडियो में आप जाने वाले हैं और पाप को पर चला नहीं कोई में इसके शेट खानीट के वज़े से हमारे लैपटर ऊंपने साथ क्या हो गया हमारे लैपटर खराब तो नहीं हो गया यह पापा को पापा बहुत मारेंगे एक बात बता हूं बहुत सिंपल है तो तरीका आपको बताऊंगा इसको solve करने का चलो मेरे साथ इस वडियो को add तक देखते हैं और समझते हैं पूरे process को step by step तो यहां पर पहला जो तरीका है वो थोड़ा सापको करके कर लेना तो राइट क्लिक करना और यहां पर नीचे में आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले सेटिंग्स ठीक है तो इस पर आप चले जाओ और यहां पर इस पर क्लिक कर लो उसके अंदर पर आपको बहुत सारा option दिखेगा जहां पर आपको डिस्प्ले रेजलेशन होगा उसके नीची में आपको एक option मिलेगा डिस्प्ले ओरियंटेशन है ना तो जैसे डिस्प्ले ओरियंटेशन के अंदर आओगे तो यहां पर चार option आपको मिल रहा है तो सिंप्ली से आप जो है लैंड स्केप वाले option को जो है चूज कर लो उसक है ना देख सकते हो कितना अचा सब्सक्राइब डिस्प्लेश करके दिखा देता हूं देखो कुछ भी टेंशन नहीं हो रहा है चलो यह था पहला तरीका अब हम स्टार्ट करते हैं दूसरा तरीका तो दूसरा बहुत ज्यादा अमेजिंग है क्या करना है जैसे कि मालो हमार डिस्प्लेश यहां पर रोटेट है ठीक है उल्टा पूल्टा हो गया किसे छेट चल कर दिया है आप हम इसको सही करेंगे तो सिंप्ली से कीबोड में देखो यहां पर जो है राइट वाला अल्ट बटन दबा दो दबा कर रखो प्रेस करके एंड उसके बाद यहां पर जो है यह ने फिर से पृणा दीता हूं जो है उसको प्रेस करते जाना वहाँ पर कर दिस्प्लेश होता जाएगा है ना तो I'm sure यार कि अब आपके मर में कोई भी डाउट ने रहेगा आपके मर में कोई भी डर नहीं रहेगा कि यार हमायर laptop को नहीं हो गया है ना नहीं रहेगा ना चलो क्योंकि अब आपने सीख लिया कि किस तरीके इसे जो है rotated display को जो है हम सही कर सकते हैं तो अगर यह वीड एडिकेटेड वीडियो लेकर आजाओंगा आपके लिए यहां पर दो वीडियो का लिंक दे रहा हूं जो भी आपको पसंद दे उस पर क्लिक करो एंड इंजॉय करो